Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार, स्वागत है आपको YouTube channel Finyoedge पे। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, video अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। दोस्तों आज इस video में हम लोग बात करने वाले हैं पीएफसी शेयर को लेके। कुछ यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देखने को मिला है, जो भी इन्फॉर्मेशन हम लोगों ने यहाँ पे research किया है इस स्टॉक को लेके, कोशिश करेंगे एक छोटा सा video के माध्यम से वो इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर किया जाए। रिक्वेस्ट करेंगे video पे पूरा बने रहिए, कहीं भी स्किप मत कीजिए ताकि आपको एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन मिल जाए। video को शुरू करने से पहले बताना चाहेंगे, अगर आपको एक trading and demat account open करना है Angel Broking, Upstox या फिर IIFL से, तो उसका लिंक हम लोगों ने video के डिस्क्रिप्शन पे देखिए रखा है, ज़रूर एक बार देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अभी स्टॉक की बातें। पीएफसी, पीएफसी में दोस्तों बहुत ही शानदार जो हम लोग को तेज़ी अभी देखने को मिल रहा है और आपने देखा रहेगा मतलब स्टॉक जो है एक अच्छा खासा रिटर्न भी दिया है। तो चलिए यहाँ पे एक बार देख लेते हैं छः महीने से स्टॉक में क्या चल रहा है, आगे क्या हो सकता है ये स्टॉक पे। छः महीना पहले स्टॉक का प्राइस चल रहा था 131.10 पैसा। छः महीने के अंदर स्टॉक में रिटर्न देखने को मिला है, यहाँ पे देख सकते हैं गिरावट देखने को मिला है। मतलब छः महीने से, क्योंकि बीच में अगर देखेंगे आप पीएफसी के स्टॉक में जो एक ज़बरदस्त गिरावट, ज़बरदस्त गिरावट हम लोग को देखने को मिला था। वन मंथ में अगर देखेंगे तो वन मंथ पहले स्टॉक का प्राइस चल रहा था 124.25 पैसा। वन मंथ के अंदर, वन मंथ के अंदर यहाँ पे जो एक रिटर्न देखने को मिला है 4.19% का। फाइव डेज पहले देखेंगे तो फिर से जो है फाइव डेज में स्टॉक में एक गिरावट बनता हुआ दिखा, एक दिन पहले देखेंगे तो स्टॉक में एक तेज़ी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों जैसे कि यहाँ पे पीएफसी में जैसा अभी चल रहा है और यहाँ पे कुछ अच्छे अपडेट्स भी है और अभी देखेंगे तो स्टॉक में जो है एक तेज़ी भी हम लोग को बनता हुआ दिखा है कुछ ही दिनों के अंदर। यहाँ पे अगर एक दिन पहले का स्टॉक का हाई प्राइस, माफ़ कीजिए, open price, high price and low price देखते हैं तो आप देख सकते हैं स्टॉक जो ओपन हुआ था 129.30 पैसे में, हाई प्राइस दिया 132.40 पैसे का, लो प्राइस दिया है 128.65 पैसे का। तो दोस्तों यहाँ पे अभी क्या करना चाहिए पीएफसी के शेयर में, तो देखिए अभी यहाँ पे जैसा चल रहा है या फिर जो अपडेट्स हम लोग को देखने को मिल रहा है तो स्टॉक में एक तेज़ी ज़रूर देखने को मिल सकता है आगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग आगे एनएसई के वेबसाइट पे जो एनएसई का डेटा है वो एक बार देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ट्रेडेड वॉल्यूम शेयर्स का जो है तो वो है एक दिन पहले का जो है ninety nine lakh seven thousand four hundred nineteen, face value ten point zero zero का है, फिफ्टी टू का हाई प्राइस दिया है one hundred forty point fifty पैसे का, फिफ्टी टू का लो प्राइस दिया है एटी टू पॉइंट जीरो फाइव पैसे का। And security wise delivery position अगर देखते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है अभी देखने को मिल रहा है एक दिन पहले का deliverable quantity gross across client level जो देखने को मिल रहा है वो है twenty eight lakh eighty four thousand nine hundred fifty. Deliverable quantity to traded quantity का जो परसेंटेज twenty nine point twelve percent के आसपास है। तो अभी यहाँ पे अगर देखेंगे तो स्टॉक में एक अच्छा खासा जो है हम लोग बोल सकते हैं खरीदारी भी हो रहा है।
और जैसे कि हम लोग को पता है कि पीएफसी का जो है क्यू वन का रिजल्ट भी आया है, तो वो भी हम लोग थोड़ा देख लेते हैं, उसके बाद बाकी इन्फॉर्मेशन भी शेयर को लेकर हम लोग देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे पीएफसी का जो क्यू वन रिजल्ट है बहुत ही बढ़िया यहाँ पे देखने को मिल रहा है। PFC Q one net profit up 34% at 2274 crore, जो कि बहुत ही हम लोग बोल सकते हैं नेट प्रॉफिट में जो एक अच्छा खासा अपडेट यहाँ पे पीएफसी के शेयर में देखने को मिल रहा है। चलिए बाकी का इन्फॉर्मेशन देखते हैं। आप यहाँ पे आप देख सकते हैं कि state owned, state run power finance corporation PFC के नाम पे जो जाना जाता है, reported a 34% year on year increase in its net profit to rupees 2274 crore for the quarter ended June 2022 का जो अभी क्वार्टर वन का रिजल्ट्स है वो देख सकते हैं, एक ज़बरदस्त हम लोग बोल सकते हैं यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो अभी यहाँ पे एक चीज़ आप देख सकते हैं कि जहाँ पे डिविडेंड का बात करते हैं, क्योंकि बहुत बार हम लोग देखते हैं मतलब जो भी शेयर लेते हैं उसमें डिविडेंड वगैरह क्या है, तो वो आप देख सकते हैं कि PFC also declared an interim dividend of rupees 2.25 per share. The lender's loan asset book grew 9.50% to 7.493 trillion at the end of the first quarter to the current financial year. तो यहाँ पे जो डिविडेंड दिया जा रहा है, आप देख सकते हैं जो डिविडेंड दिया जा रहा है वो है इंटरिम डिविडेंड, और यहाँ पे 2.25 पैसा जो है यहाँ पे पर शेयर का डिविडेंड दिया जा रहा है। तो चलिए यहाँ पे बाकी इन्फॉर्मेशन देखते हैं। तो दोस्तों अभी यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन देखा, हो सकता है कि हो सकता है कि शेयर में थोड़ा गिरावट शॉर्ट टर्म के लिए देखने को मिले, अगर लॉन्ग टर्म के लिए हम लोग देखते हैं तो लगता है कि एक अच्छा शेयर है ये। तो अभी यहाँ पे अगर बात करते हैं डिविडेंड का, तो देखिए डिविडेंड जो है ये कंपनी अभी जैसा देखा हम लोगों ने डिविडेंड जो है मतलब देता है, बट यहाँ पे जैसे कि बहुत बार मतलब हम लोग बोल सकते हैं कि इंटरिम भी डिविडेंड देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्रमोटर्स के पास कितना शेयर है वो भी आप देख सकते हैं कि प्रमोटर्स के पास जो लगभग 55.99% का स्टेक है, एंड म्यूचुअल फंड में 13.19% का स्टेक है, एफ आई आई में 17.35% का स्टेक है, पब्लिक के पास 7.28% का स्टेक है, एंड यहाँ पे अगर देखेंगे अदर्स जो है 6.20% का स्टेक यहाँ पे देखने को मिल रहा है। प्रमोटर्स जो है यहाँ पे एक चीज़ देखना ज़रूरी है, प्रोमोटर्स का जो होल्डिंग्स है आप जैसे remains unchanged at 55.99% and जो है इन जून 2021 क्वार्टर तक जो ये अपडेट है। F I F P I जो है इंक्रीज किया है अपना होल्डिंग्स फ्रॉम 17.32% टू 17.35%। यहाँ पे आप देख सकते हैं जहाँ पे पता चला है कि number of F I F P I investor जो है वो यहाँ पे डिक्रीज होते हुए देखने को मिल रहा है। म्यूचुअल फंड्स जो है अपना होल्डिंग जो है यहाँ पे डिक्रीज किया है। इसके अलावा नीचे म्यूचुअल फंड स्कीम्स जो है वो भी डिक्रीज हुआ है। इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर जो है वो भी जो है यहाँ पे देख सकते हैं आप, जो जहाँ पे आप लोग देखने को मिल रहा है होल्डिंग जो है कम हुआ है। तो अभी यहाँ पे बात आता है जैसे कि डिविडेंड का हम लोगों ने अभी थोड़ा इन्फॉर्मेशन देखा है, तो डिविडेंड का आप देख सकते हैं यहाँ पे जो देखने को मिल रहा है, अभी यहाँ पे एक डिविडेंड जहाँ पे देखने को मिल रहा है जुलाई का जो अभी यहाँ पे अपडेट है, जुलाई वन फर्स्ट मतलब फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी वन का जो है डिविडेंड दिया था दो रुपये का, डिविडेंड टाइप था फाइनल। मार्च नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन का जो था आठ रुपये का डिविडेंड था, डिविडेंड टाइप था इंटरिम। तो यहाँ पे बहुत बार हम लोग देख, देखा है, मतलब पीएफसी अगर देखेंगे तो डिविडेंड टाइप जो है इंटरिम देखने को मिल जाता है। तो अभी हम लोगों ने रिजल्ट्स देखा है पीएफसी का, तो थोड़ा यहाँ पे और इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। तो क्वार्टरली जो रिजल्ट्स है अगर आप देखते हैं यहाँ पे क्वार्टरली जो रिजल्ट्स है पीएफसी का, तो यहाँ पे मार्च 2021 को क्वार्टर का जो था, इसके बाद दिसंबर 2021 का क्वार्टर का जो था, तो हर क्वार्टर में अगर आप देखेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं जो टोटल रेवेन्यू है क्वार्टर का पीएफसी शेयर का टोटल रेवेन्यू जो है वो बढ़ के देखने को मिल रहा है। एंड ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस क्वार्टरली अगर देखेंगे करोड़ में, वो भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो हम लोग बोल सकते हैं कि यहाँ पे जो अभी रिजल्ट आया है और जो डिविडेंड वगैरह, डिविडेंड इंटरिम टाइप है, डिविडेंड वगैरह दिया जा रहा है, तो यहाँ पे देखिए शेयर का अगर देखेंगे पीएफसी का, तो थोड़ा अगर हम लोग देखते हैं कि शॉर्ट टर्म के लिए, तो हो सकता है कि शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पे एक गिरावट देखने को मिल जाए। रिजल्ट अच्छा आया है और यहाँ पे अभी खरीदारी भी हो रहा है, ऐसा नहीं है कि शेयर में जो लॉन्ग टर्म के लिए बढ़िया नहीं है। और यहाँ पे अगर आप देखते हैं शेयर, तो मतलब अगर देखेंगे तो अभी one hundred twenty nine point forty five पैसे के आसपास चल रहा है और यहाँ पे लगभग अगर हम लोग देखेंगे तो छः महीने के अंदर स्टॉक जो है वन हंड्रेड थर्टी सिक्स के ऊपर भी गया था, वन हंड्रेड थर्टी सिक्स या थर्टी सिक्स के ऊपर। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो अभी फिर से अगर यहाँ से एक तेज़ी देता है, यहाँ से एक अच्छा खासा तेज़ी अगर देखने को मिलता है ये शेयर में अच्छा खासा तेज़ी देखने को मिलता है, तो यहाँ पे हो सकता है कि ये स्टॉक जो है वन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन अभी चल रहा है, तो वन हंड्रेड थर्टी थ्री से लेकर थर्टी फोर के आसपास देखने को मिल जाए। तो दोस्तों यहाँ पे जो है अभी अगर किसी ने शेयर लिया है, जो हमारा ओवरव्यू रहेगा, तो यहाँ पे थोड़ा समय आप होल्ड कर सकते हैं। दोस्तों video को यहाँ पे ही कंप्लीट करते हैं। video बनाने का मकसद ही था पीएफसी को लेकर क्या चल रहा है, पीएफसी के शेयर में जो अपडेट है, एक छोटा सा video के माध्यम से वो इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर किया जाए। आशा करते हैं जो भी इन्फॉर्मेशन दिया है अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा है तो video को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। और यहाँ पे आपको एक चीज़ बताना चाहेंगे कि अगर जब भी आप कोई शेयर खरीदते हैं तो खुद से एक बार जरूर research कर लीजिए शेयर खरीदने से पहले, बेचने से पहले। video को यहाँ पे कंप्लीट करते हैं दोस्तों, धन्यवाद।